गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग क्या देखेंगे? तो आज हम लोग देखेंगे Parts of Plant. और यह बायोलॉजी में क्या है? तो यह बोटनी कहेंगे, उसका जंतु विज्ञान में ही पढ़ते हैं हम लोग बायोलॉजी में, लेकिन यह जंतु विज्ञान का भाग नहीं है। तो हम लोग देखेंगे आज पौधे के भाग से शुरू करते हैं और यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। कोई भी एग्जाम हो तो इसे एक दो क्वेश्चन तो आते ही हैं। तो आशा करते हैं यह अच्छा लगेगा, इसे देखिए। तो जड़ का विकास किससे होता है? तो मूलांकुर यानी रेडिकल से होता है, जबकि तना यानी स्टेम का विकास तो परांकुर यानी प्लूमुले से होता है। तो जड़ का विकास मूलांकुर से, जबकि तना का विकास परांकुर से होता है। जड़ का कार्य क्या है? तो पौधे को भूमि में स्थिर रखना, जल एवं खनिज लवण को अवशोषित करना आती है। जड़ दो प्रकार की होती है, एक मूसला जड़ यानी मूसला जड़ कैसे सीधे इस तरह जमीन में जाएगी, वहीं एक जड़ होगा अपस्थानिक जड़ यानी इसमें इस तरह से होगा, यह अपस्थानिक जड़ है। मूसला जड़ का रूपांतरण, तो मूसला जड़ के रूपांतरण के उदाहरण आते हैं कि क्वेश्चन आता है, बताइए इसमें से कौन जड़ है कौन तना है। तो याद कीजिए गाजर जो हम लोग खाते हैं वह शंकु आकार का लेकिन जड़ है। सलजम तो यह कुंभी आकार का है, यानी गाजर कैसा होता है तो गाजर कुछ इस टाइप का होगा। वहीं कुंभी रूप में कौन सलजम, तो सलजम कैसा होता है इस टाइप का सलजम होगा। और मूली, तो मूली भी तो इसी टेढ़ा मेढ़ा भी हो सकता है वह, तो तुर्कू रूप है मूली। और आगे भूमिगत तनों का रूपांतरण, तो मतलब हम लोग क्या समझे कि मूली, गाजर और सलजम क्या है, ये सब जड़ का रूपांतरण है। वहीं तने का रूपांतरण तो देख लीजिए, हल्दी, अदरक, कंद में आलू, बड़ा, जिमीकंद, प्याज, लहसुन, ये सब क्या है तो तने के ही रूपांतरण, लेकिन नाम इनका अलग अलग है। जैसे इसमें प्रकंद, तनों का रूपांतरण क्या है प्रकंद होता है, क्या इसका तो हल्दी और अदरक में। और तने का रूपांतरण कंद के रूप में किसमें तो आलू में। और इसी तने का रूपांतरण घनकंद में कहाँ होगा तो बड़ा एवं जिमीकंद में। और शल्क कंद मतलब लेयर बाय लेयर रहता है इस तरह से, तो कहाँ होगा प्याज एवं लहसुन में, यानी ये सब क्या है तो ये सब के सब तना है। पत्ती के आकार प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन निर्माण एवं वायु विनिमय, जल का वाष्पन एवं संचय करना रहता है। पुष्प तो फ्लावर से भी संबंधित कुछ क्वेश्चन आते हैं, जैसे यह पौधे का जनन अंग है, कौन तो पुष्प। पुष्प में बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जयांग पाए जाते हैं। पुमंग क्या होगा यह नर जननांग होता है, पुनंग पुमंग नर जननांग, जबकि जयांग मादा जननांग होता है। फल यानी फ्रूट्स परिपक्व अंडाशय यानी ओवरी को ही फल कहते हैं। तो क्या होगा तो परिपक्व अंडाशय यानी ओवरी को ही फल कहा जाता है। फल के प्रकार एक होता है ट्रूथ फुल, ट्रूथ फ्रूट्स और एक होता है फॉल्स फ्रूट। तो सत्य फल में जैसे इन फलों के निर्माण में सिर्फ अंडाशय भाग लेता है, वह ट्रूथ फ्रूट है, जैसे आम, मटर आदि बहुत सारे। वहीं फॉल्स फ्रूट, जैसे इन फलों के निर्माण में अंडाशय के अतिरिक्त पुष्पासन, बाह्यदल आदि भाग लेते हैं, जैसे सेब, नाशपाती, कटहल, काजू, सब क्या है तो फॉल्स फ्रूट है। क्वेश्चन आता है कि यह बताइए कि यह फल है तो इसका खाने वाला भाग कौन सा है। जैसे सेब यानी एप्पल का हम लोग क्या खाते हैं, उसका नाम है पुष्पासन। नाशपाती का भी पुष्पासन। आम मैंगो का तो मध्य फल भित्ति, यानी इस तरह से आम का एक खोल है, नीचे बीज है, हम लोग बीज को भी छोड़ देंगे, बाहर वाले भाग को भी छोड़ देंगे, बीच वाले भाग को ही खाते हैं, इसका नाम ही है मध्य फल भित्ति। और लीची, लीची के जो खाने वाले भाग हैं इसका नाम स्पेशल है, एरिल खाते हैं हम लोग। अमरूद, तो अमरूद का हम लोग फल भित्ति, बीजांड यानी सब कुछ खा जाते हैं। पपीता, तो इसका भी मध्य फल भित्ति यानी बाहर का छिलका भी नहीं खाते हैं और अंदर का बीज भी छोड़ देते हैं। नारियल, तो नारियल में केवल उसका ऊपर का खोल छोड़कर बाकी सब खा जाया जाता है, यानी भ्रूण पोष की बात है। और अनार, तो इसका का नाम है जूसी है, यानी रसीले बीज चोल को खाते हैं। और अंगूर, तो यह फल भित्ति यानी समूचा फल को ही खाया जाता है। टमाटर में फल भित्ति एवं बीजांडसन को भी खाया जाता है। पादप हार्मोन से भी बार बार क्वेश्चन आता है कि बताइए कि कौन सा हार्मोन किसके लिए, जैसे ऑक्सिन, तो यह तने की वृद्धि में सहायक होता है, पत्तियों के झड़ने और फलों के गिरने पर नियंत्रण रखता है, यह खर पतवार को नष्ट कर देता है। कौन? तो ऑक्सिन। क्या करता है? तो तने की वृद्धि में सहायक है, पत्तियों के झड़ने और फलों के गिरने पर नियंत्रण रखता है, यह खर पतवार को नष्ट कर देता है। जिब्रेलिन्स, यह प्रमुख रूप से पौधे की लंबाई में वृद्धि करता है। कौन? तो जिब्रेलिन्स। और साइटोकाइनिन, तो साइटोकाइनिन का कार्य, तो यह क्षारीय प्रकृति का हार्मोन है जो मुख्य रूप से कोशिका विभाजन एवं विकास में मदद करता है। कौन? तो साइटोकाइनिन। एथिलीन, तो यह फल पकाने वाला हार्मोन है। कौन? तो एथिलीन। एब्सिसिक अम्ल, ये एब्सिसिक तो यह बीजों को सुसुप्ता अवस्था में बनाए रखता है। वहीं फ्लोरिजेंस, नाम ही है फ्लोरिजेंस, तो क्या करेगा? यह पत्ती में बनता है, फूलों को खिलाने में मदद करता है, इसलिए इसे फूल खिलाने वाला हार्मोन्स भी कहते हैं। और एल्केलाइड्स, यह क्या है? तो एल्केलाइड्स होते हैं नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक पदार्थ, उसको क्या कहेंगे? एल्केलाइड्स। स्वाद में कड़वा होंगे। ये बीज, छाल, पत्तियों आदि में पाए जाते हैं। Atropine, nicotine, caffeine, reserpine, quinine, morphine आदि एल्केलाइड्स के उदाहरण हैं। मानव आंखों की पुतली जिस एल्केलाइड के अति तनु विलयन से फैलाई जाती है वह क्या है? उसका नाम, उसका नाम है एटाप्रिन। यानी आँख के डॉक्टर के पास जाइएगा तो पहले वो आँख में एक ड्रॉप रखते हैं, वो क्या रखते हैं? वही एटाप्रिन, जिससे आँख की जो पुतली होती खुल जाए, जो उससे उनको देखने में आसानी हो। कुनैन, जो मलेरिया के इलाज में प्रयोग की जाती है। सिनकोना पादप के किस भाग से प्राप्त होता है? तो यह छाल। तो कुनैन क्या है? तो मलेरिया के इलाज में प्रयोग की जाने वाली दवा जो सिनकोना पादप के छाल से प्राप्त की जाती है। पादप मतलब प्लांट।
सिनकोना की छाल से प्राप्त औषधि को मलेरिया उपचार के लिए प्रयुक्त किया जाता है और जिस कृत्रिम औषधि ने इस प्राकृतिक उत्पाद को प्रतिस्थापित कर दिया है उसका नाम उसका नाम है क्लोरोक्विन क्लोरोक्विन, जो बहुत चर्चा में था अभी। मॉर्फिन क्या है? तो यह पोस्ते के बिना पके फलों, पोस्ते के बिना पके फलों से प्राप्त होती है। कौन? तो मॉर्फिन की बात है। दर्द एवं नींद में इसका प्रयोग किया जाता है, यानी जो पोस्ते के फल हैं जो अधपके हैं उसके दूध से प्राप्त किया जाता है। कौन? तो मॉर्फिन। तंबाकू, तो तंबाकू की पत्तियों में क्या होता है? तो निकोटीन, जो जानते हैं क्या काम है इसका, कैंसर कारक है। चाय एवं कॉफ़ी का उत्तेजक गुण का कारण क्या है? तो चाय में कॉफीन, कैफीन होता है और कॉफ़ी में भी कैफीन होगा। व्याख्या, चाय पत्तियों से एवं कॉफ़ी बीजों से मिलती है। रेसरपिन, तो रेसरपिन नामक रक्तचाप औषधि किस पौधे से प्राप्त होता है? उसका नाम है राउल्फिया सर्पेंटाइन। क्या नाम है? राउल्फिया सर्पेंटाइन। चाय का रंग एवं इसका तीखा स्वाद का कारण क्या है? तो उसमें टैनिन होता है। क्या? टैनिन। चाय की पत्तियों में टैनिन पाया जाता है। ये स्वाद में कड़वा व तीखा होते हैं। ये कच्चे फलों में अधिक होता है। ये छाल व पत्तियों में पाए जाते हैं। इसका प्रयोग चमड़े को सख्त बनाने, स्याही एवं औषधि बनाने में किया जाता है। किसका इस्तेमाल? टैनिन का इस्तेमाल। हींग एवं तारपीन का तेल क्या है? तो यह रेजिन है। हींग एवं हींग एवं तारपीन का तेल रेजिन है। प्राकृतिक रबर को कुछ विशिष्ट जाति के पौधों से निकले दूध से बनाया जाता है, जिसे क्या कहते हैं? लेटेक्स। जड़, पत्ती एवं फूल में अफीम पौधे के फूल भाग से, यानी फूल अफीम पौधे के किस भाग से? तो यह फूल भाग से प्राप्त होता है। हसीस पौधे के तने तथा नर पुष्पक्रम के निस्राव से प्राप्त होती है, यानी हसीस कहाँ से मिलेगा? तो यह पौधे के तने तथा नर पुष्पक्रम के निस्राव से प्राप्त होता है। कौन? तो हसीस। तारपीन का तेल किस वृक्ष से निकाला जाता है? तो यह चीड़ के वृक्ष से। किसे? चीड़। लौंग प्राप्त होता है। लौंग फूल की कली है। क्या है? तो फूल की कली है लौंग। आगे बढ़ते हैं। दांत का दर्द दूर करने में लौंग के तेल का इस्तेमाल किया जाता है और लौंग के तेल का जो प्रमुख घटक है उसमें उसका नाम क्या है? उसका नाम है यूरेनॉल। दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है? तो छाल होता है वह। कॉफ़ी पाउडर के साथ मिलाया जाने वाला चिकोरी चूर्ण प्राप्त होता है तो वह जड़ों से प्राप्त होता है। अब कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं, जैसे शरीर में सबसे दृढ़ यानी मजबूत तत्व जो क्या होता है, वह दांतों का इनेमल होता है, यानी दांत का जो ऊपर का खोल होता है। मनुष्य में लिंग निर्धारण पुष्प के क्रोमोसोम पर निर्भर करता है, न कि स्त्रियों के क्रोमोसोम पर है। बच्चों में हृदय की धड़कन वयस्क व्यक्ति से बहुत अधिक होता है। जीवन की उत्पत्ति के समय ऑक्सीजन नहीं था, जीवों ने ही ऑक्सीजन का उत्पादन किया, यानी ऑक्सीजन का निर्माण किया। मनुष्य का हृदय चार कोष्ठीय होता है। यीस्ट का प्रयोग डबल रोटी बनाने में किया जाता है। पेनिसिलिन नामक प्रतिजैविक कवक से मिलते किससे? कवक से। मनुष्य के रक्त में हीमोग्लोबिन होता है जिसमें लोहा पाया जाता है। कवक और जीवाणु अपघटक का काम करते हैं। लौंग फूल की कली से प्राप्त होती है और हीरोइन अफीम पोस्ता से प्राप्त होती है। केसर मसाला सेफ्रॉन बनाने में पौधों का वतिकाग्र भाग काम में लाया जाता है और यह केसर का सबसे बड़ा उत्पादक देश तो उसका नाम है स्पेन, दूसरे नंबर पर ईरान। कुछ कीट भक्षी पौधे होते हैं, जैसे कुछ पौधे ऐसे दलदली स्थानों में पाए जाते हैं जहाँ नाइट्रोजन की कमी अथवा अभाव होता है। पौधे नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए कीटों का भक्षण करते हैं क्योंकि उनमें नाइट्रोजन की अधिकता होती है, अतः नाइट्रोजन की पूर्ति हो जाती है। कीटों को आकर्षित करने के लिए इनमें विभिन्न युक्तियाँ होती हैं। भारत में दार्जिलिंग, नैनीताल, कश्मीर आदि में ये पौधे पाए जाते हैं, जैसे ड्रोसेरा, नेफेंथीज, घटपर्णी, यूट्रिकुलेरिया आदि प्रमुख कीट भक्षी पौधे हैं, जिसमें यूट्रिकुलेरिया एकमात्र जलीय कीट भक्षी पौधा है। और सहजीवी संबंध यानी सिम्बायोटिक रिलेशन, मतलब इसमें क्या होगा, जब दो जीव या पौधे एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं वही जीवित रहते हैं, यानी दोनों क्या हो, कम से कम दोनों को लाभ हो या कम से कम एक को लाभ हो और एक को ना तो लाभ हो ना ही घाटा हो। तो इस तरह के संबंध को सहजीवी संबंध कहते हैं। इसके प्रमुख उदाहरण, तो पहला उदाहरण है लाइकेन, यानी दोनों प्लस प्लस है। यह कवक और शैवाल का संयुक्त रूप है जो सहजीवी संबंध का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। जैसे इसमें कवक क्या करेगा, तो रहने का स्थान प्रदान करेगा, यानी कवक लाइकेन को रहने के लिए घर देगा। किसको? तो शैवाल को कवक रहने के लिए घर दिया, जबकि शैवाल प्रकाश संश्लेषण की सहायता से भोजन बनाएगा। लाइकेन वायु प्रदूषण खासकर SO2 के सूचक होते हैं, जहाँ SO2 की अधिकता होगी वहाँ पर लाइकेन विलुप्त हो जाएंगे। राइजोबियम लेगुमिनोसोरम यह एक तरह का जीवाणु है जो दलहनी पौधों की जड़ों में छल्ले या गांठ बनाकर रहता है। पौधे इसे रहने की जगह देते हैं, इसके बदले में यह वातावरण की नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स में परिवर्तित करके जमीन में फिक्स कर देता है और जिससे खेत की उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है। प्रोटोजोआ, तो यह क्या है? यह सरलतम एक कोशीय जीव है, यूनिसेलर, जिसकी अधिकांश जातियां जल में निवास करती है। ये स्वपोषी, परपोषी एवं मृतपोषी भी हो सकते हैं। स्वपोषी मतलब क्या? खुद खाना बना लेंगे। परपोषी दूसरे पर आश्रित या मृतपोषी कोई मरे सड़े गले जीव पर आश्रित। गमन रोमाभों द्वारा और शोषण क्रिया विसरण द्वारा होती है। तो गमन इनका कैसे? तो रोमाभों द्वारा और शोषण क्रिया विसरण द्वारा होगा। उदाहरण अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना आदि। कुछ प्रोटोजोआ परजीवी होते हैं जो मनुष्यों में बीमारियां फैलाते हैं, जैसे प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स यह परजीवी प्रोटोजोआ मादा एनीफिलीज के माध्यम से मनुष्यों में मलेरिया नामक बीमारी फैलाता है। कौन? तो प्लाज्मोडियम वाइवैक्स। और यह किसका कारण है? तो मलेरिया का, जो मादा एनीफिलीज मच्छर इसका वाहक है। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका यह परजीवी प्रोटोजोआ प्रदूषित जल के माध्यम से मानव शरीर में पेचिश फैलाता है, यानी आंत को संक्रमित कर देता है। योजक कड़ियाँ, जैसे कुछ जंतु या पौधे ऐसे होते हैं जिनमें दो वर्गों या संघों के लक्षण पाए जाते हैं। जैसे पहला है युगलिना, यह क्या है? यह तालाबों, स्वच्छ जल में पाया जाने वाला प्रोटोजोआ जीव है। इसमें पर्णहरित उपस्थित यानी क्लोरोफिल उपस्थित होने के कारण यह पौधे के लक्षण प्रदर्शित करता है, अर्थात यह पौधों और जंतुओं के बीच की योजक कड़ी के रूप में जाना जाता है। आर्कियोप्टेरिक्स, यह क्या है? यह पक्षी और सरीसृप के बीच की एक संयोजक कड़ी है। इसमें सरीसृपों की भांति लंबी पूंछ, दांत एवं पंजे थे, जबकि पक्षियों की भांति उड़ने के लिए पंख विकसित थे, यानी कि यह अब विलुप्त हो चुका है। प्रोटोथेरिया, यह सरीसृप और स्तनधारी के बीच का संयोजक है। इसमें स्तन बाल उपस्थित थे, जबकि गर्भाशय अनुपस्थित था। एकिडना जहरीला स्तनधारी है एवं डकबिल प्लेटिपस इसके प्रमुख उदाहरण। ये दोनों ही प्राथमिक स्तनधारी हैं जो अंडे देते हैं और बच्चे को दूध भी पिला देते हैं। अब जैसे पौधे में दो भाग होता है, एक होता है जाइलम ऊतक और एक होता है फ्लोएम ऊतक। जाइलम क्या करेगा? तो यह गुरुत्वाकर्षण शक्ति के खिलाफ काम करता है, यानी नीचे से पानी और खनिज लवण को अवशोषित करके पौधे के पत्तियों तक पहुंचा देता है। तो जाइलम ऊतक जड़ों से अवशोषित जल एवं खनिज लवणों को पौधों के विभिन्न भागों में पहुंचाता है। वहीं फ्लोएम यह का मुख्य कार्य क्या है? तो पत्तियों द्वारा बनाया गया भोजन पौधों के अन्य भागों में पहुंचाता है, यानी जाइलम जल, फ्लोएम फल। शरीर में ताप का नियंत्रण या नियमन मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस नामक अंग से होता है। किसके? तो हाइपोथैलेमस नामक अंग से। वनस्पति तथा जंतु, यानी वनस्पति मतलब फ्लोरा, जंतु यानी फौना, किसी प्रदेश या क्षेत्र में पाए जाने वाले पेड़ पौधे क्या कहलाएंगे? तो फ्लोरा, पेड़ पौधे फ्लोरा, जबकि उस क्षेत्र में जंतु एनिमल तो वह फौना कहलाते हैं। बैक्टीरिया के खोजकर्ता का क्या नाम है? यहाँ देखिए, तो बैक्टीरिया के खोजकर्ता का नाम इवानोस्की है, इवानोस्की। और इन्होंने क्या किया? तो बैक्टीरिया द्वारा होने वाली बीमारियों की जैसे कुछ ट्रिक है, जैसे कि C D S T N D T T, मतलब C for cholera, D for diphtheria, S for syphilis, T for tetanus और पर्ट्यूसिस, पी फॉर पर्ट्यूसिस होता है यानी कुकुर खांसी, N for pneumonia, D for diarrhoea, T for TB और टी फॉर टाइफाइड, यानी सी एन साहब को एलपीजी से D square S T T Q नामक बीमारी हो गई। इस तरह का टिक तो काम नहीं आता है, आपको याद ही करना होगा। यानी कलरा, डिप्थीरिया, सिफिलिस, टिटेनस, कुकुर खांसी, निमोनिया, डायरिया, टीबी, टाइफाइड, ये सब क्या है? तो ये सब के सब तो बैक्टीरिया से होने वाले बीमारियां हैं और बैक्टीरिया की खोज करने वाले तो इवानोस्की थे।